डियर स्टूडेंट, मैं हूं सिद्धार्थ किरण और आज के इस वीडियो में हम लोग यूनिट नंबर 6 के टॉपिक सेकंड के बारे में बात करने वाले हैं। अभी भी मैं बोल रहा हूं फिर से वीडियो के स्टार्टिंग में, अगर आपने अभी तक भी माना है कि ये चैप्टर बहुत भारी लग रहा है, संभव नहीं है, एग्जाम में मुझे छोड़नी पड़ेगी, मैं अभी भी आपको बोल रहा हूँ कि इस चैप्टर को स्किप मत करना, बहुत ही इजी चैप्टर है। मेरे पिछले वीडियोज को अगर आपने देखा होगा तो पता चला होगा कि कितने ईजी है। मैं बहुत ही कंसेप्चुअली जा रहा हूँ, बहुत बेसिक से जा रहा हूँ ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो, क्योंकि बहुत सारे क्रिएटर है ना हवा हवा में जाते हैं, तो जिससे बच्चे को ये सच में लग जाता है कि ये चैप्टर बहुत हार्ड है। ठीक है, ऐसा बिल्कुल भी आप लोग माइंड में मत रखना। अगर मेरे वीडियोस को देख रहे हो तो माइंड से ये निकाल लेना। ठीक है, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि आखिर जनरल मोटर फिटनेस क्या होता है, और इसके अलावा यहाँ पर जनरल मोटर फिटनेस के लिए यहाँ पर 3 टेस्ट दिए गए हैं। इस वीडियो में मैं पहला टेस्ट कवर करूंगा और अगले 2 वीडियोज में मेरे बचे हुए 2 टेस्ट कवर होंगे। ठीक है, मैं अलग अलग, जैसे मान लो कि यहाँ पे 3 टेस्ट हैं, हो सकता था कि मैं एक ही में वीडियो बना देता, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिन्हें तो standing broad jump तो समझ में आता है, जिग जैग रन समझ में आता है, मान लो उसे मेडिसिन बॉल पुट समझ में नहीं आ रहा है, तो वो डायरेक्ट यूट्यूब पे सर्च करेंगे और गलती से मेरा वीडियो आ गया तो वो समझ पाएंगे। लेकिन अगर मैं तीनों को एक में ही बना दूं तो प्रॉब्लम ये होता है कि अगर मान लो कि किसी को जिग जैग समझना है तो standing broad jump को पहले स्किप करेंगे, अब स्किप करने में प्रॉब्लम होगी, तो वो इसलिए मैं अलग अलग वीडियोज बना रहा हूँ। ठीक है, अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो थोड़ा सा प्रॉब्लम बियर करना आप लोग, क्योंकि किसी के अच्छे के लिए भी मैं काम कर रहा हूँ तो किसी को थोड़ी सी परेशानी भी हो सकती है। ठीक है, जनरल मोटर फिटनेस क्या होता है? General motor fitness is an athlete's general ability to perform different motor skills. अगर कोई एक एथलीट है, चाहे वो स्टूडेंट है, छोटा है, बड़ा है, बूढ़ा है, वो जनरल मोटर फिटनेस के अंदर उसकी एबिलिटी को देखा जाता है, एबिलिटी को चेक किया जाता है कि वो डिफरेंट मोटर स्किल्स को कितने आसानी से कर सकते हैं, कि कितने एफिशिएंटली कर सकते हैं। यहाँ पे मैं लिखा हूं कि general motor fitness is an athlete's general ability to perform different motor skills. Different motor skills क्या है? ये कीवर्ड्स हैं। जब आप इसकी अगर वहां पे एग्जाम में आपके डेफिनेशन आ गए, शॉर्ट में लिखना है तो मोटर स्किल्स को मत छोड़ना, ये आपके कीवर्ड्स है, इसे आपको वहां पर मेंशन करनी पड़ेगी। ठीक है, अब मोटर क्या होता है मैं आपको एक वीडियो में ही बताया है। जब हम मोटर की बात करेंगे, ठीक है, याद रखना आप लोग, जब भी आपके क्वेश्चन में अगर मोटर की बात होगी तो वहां पर मूवमेंट की बात होनी ही होनी है। ठीक है, मूवमेंट की बात होगी वहां पर। ठीक है, मोटर स्किल्स में जैसे कि स्पीड, अगर कोई दौड़ रहा है, ठीक है, तो वो एक आपका क्या हो गया, मोटर स्किल्स है, आपके वहां पे शरीर में मूवमेंट आ रही है। ठीक है, कोई एजिलिटी, यानी कि आप कितने कितने आसानी से आप डायरेक्शन को बदल लेते हो। मान लो कि यहां पर ऐसे कुछ ऐसे आपके पाथ बने हुए हैं, ठीक है, आपको यहां से जाना है, तुरंत यहां से दौड़ के वापस आना है, तो यहां पर क्या हो रहा है, आपके डायरेक्शन को तुरंत चेंज करना है, यानी कि आपके कितने एजाइल हो, कितने एगाइल हो आप, ठीक है। पावर है, पावर क्या है, मान लो कि मेडिसिन बॉल पुट है, आप बॉल को कितना पावर लगा के फेंक सकते हो, सो क्या आपके यहाँ पे बॉडी में मूवमेंट आ रही है। इसके अलावा है कोऑर्डिनेशन, ठीक है। आप क्रिकेट खेल रहे हो, कुछ भी खेल रहे हो, आपके माइंड में कोऑर्डिनेशन होना चाहिए कि जो मैं माइंड में सोच रहा हूँ वो मेरे बॉडी में फंक्शंस होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर है स्ट्रेंथ की बात, तो सारे चीजों में आप देखना कि आपकी बॉडी में मूवमेंट होगी, सो ये मोटर स्किल्स के अंदर आती है, ठीक है। Without getting too much fatigued, यानी कि आप क्या है कि जब जनरल मोटर फिटनेस की बात करते हैं तो एथलीट्स की जनरल एबिलिटी होती है कि वो डिफरेंट मोटर स्किल्स को कितने इफिशिएंटली कर सकते हैं बिना थके हुए, ठीक है। General motor fitness consist of 3 designed to test the motor ability of students या एथलीट्स। स्टूडेंट्स यहाँ पर मैं इसलिए भी लिखा हूं क्योंकि आप लोग स्टूडेंट हो, हो सकता है कि ये तीनों में से कोई एक टेस्ट आपके कॉलेज में कराया जाए प्रैक्टिकल के दौरान, तो ये मैं स्टूडेंट्स हो या एथलीट्स हो, ठीक है। इसके लिए यहाँ पर 3 टेस्ट आते हैं, ठीक है। पहला टेस्ट है standing broad jump, ये मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं। जिग जैग रन मैं अगली वीडियो में बात करूंगा, और मेडिसिन बॉल पुट मैं तीसरे वीडियो में बात करने वाला हूं। एमसीक्यू के लिए एक क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट है, इसे आप स्टार मार्क कर सकते हो कि motor ability test was developed by doctor Harold M Barrow, ठीक है। एमसीक्यू में क्वेश्चन आ सकते हैं ये, ठीक है। अब एक बार मैं फिर से रिवाइज कराता हूं कि जनरल मोटर फिटनेस क्या है। एक एथलीट्स की एबिलिटी है कि वो डिफरेंट मोटर स्किल्स को कितना एफिशिएंट वे में, यानी कि कितने आसानी से कर सकते हैं बिना रुके हुए, बिना थके हुए, ठीक है। यहां पर कुछ मैंने बताया कि जब हम मोटर स्किल्स की बात करेंगे तो speed, agility, power, coordination and strength की बात होगी, तो ये हो गया आपका जनरल मोटर फिटनेस। अब मैं बात करने वाला हूं सबसे पहले टेस्ट के बारे में, standing broad jump. Students अब मैं बात कर लेता हूं अपने सबसे पहले टेस्ट के बारे में जो है standing broad jump. सबसे पहले ये जानेंगे कि यहाँ पर हमारे रिक्वायरमेंट्स क्या है, क्या इक्विपमेंट्स चाहिए, क्या मटेरियल्स चाहिए इस टेस्ट को ऑर्गेनाइज करने के लिए। दूसरा, पर्पस क्या होने वाला है, आखिर ये जो टेस्ट कोई आपके स्कूल्स करवा रही है या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन करवा रही है तो पर्पस क्या होता है इसका। और तीसरा होता है कि प्रोसीड्योर, आखिर करना कैसे है। तो यहाँ पर जो इक्विपमेंट्स में आपकी जो रिक्वायरमेंट होगी वो होगी ए मैट 5:12 फीट का, यानी कि एक मैट जिसकी आपकी ये जो आपकी ब्रेथ है वो 5 फीट और इसकी लेंथ 12 फीट होगी, ठीक है। और इसके अलावा मेजरिंग टेप, ठीक है। अगर वैसे स्कूल में, कुछ स्कूल्स में ऐसे होते हैं कि मैट पर नहीं होती है, वो ग्राउंड पर कराते हैं, ठीक है। वो 5 फीट बाय 12 फीट का एक गड्ढा खुदवाते हैं जिसमें मिट्टी डलवाते हैं, ठीक है। उसमें ये ब्रॉड जंप लोग का टेस्ट लेते हैं। लेकिन वैसे स्कूल्स में जहां पर उनके पास फील्ड नहीं है तो वो मैट पर भी ये टेस्ट को कंडक्ट करवाते हैं, ऑर्गेनाइज करवाते हैं, ठीक है।
पर्पस क्या होता है कि to test the strength of the leg. अगर किसी एथलीट्स की, किसी भी सब्जेक्ट्स की अगर हमको उसके पैर की स्ट्रेंथ को नापना है, आंकना है, तो हम इस टेस्ट को परफॉर्म करवाएंगे, ठीक है। Procedure, subjects stand behind the take off line with the feet several inches apart, ठीक है। मान लो कि अगर ये आपका मैट है या मान लो कि फील्ड पे ही है, मान लो कि ये आपका लाइन, ये जो आप लाइन देख रहे हो ये आपका टेक ऑफ लाइन है, तो जो पार्टिसिपेंट्स होंगे, जो सब्जेक्ट्स होंगे, जो इंडिविजुअल पार्टिसिपेंट्स होंगे, ठीक है, उनको टेक ऑफ लाइन से थोड़े से इंच से थोड़ा सा पीछे खड़ा होना है, ठीक है। दूसरा, it is advice to subject to swing the arms and bend the knees to take a jump in the long pit या ऑन मैट, ठीक है। अगर मान लो कि आप यहाँ पर आ गए, पोजीशन में आ गए हो, टेक ऑफ लाइन से जस्ट पीछे खड़े हो, तो आपको अपने आर्म्स को स्विंग करना है। स्विंग करने का मतलब थोड़ा सा पीछे करना है और अपने, ठीक है, और अपने जो नीज है इसको थोड़ा सा डाउन करके आपको जंप लेना है, ठीक है। तीसरा, 3 trials is given and best one is recorded, ठीक है। यहाँ पर अगर ये ऑफिशियल्स वे में अच्छे तरीके से हो रहा है तो वहां पर किसी भी एक सब्जेक्ट्स को तीन बार चांसेस दिया जाता है, 3 ट्रायल्स दिया जाता है और उसमें से जो बेस्ट रिकॉर्ड होता है उनका वो नोट डाउन कर लिया जाता है एज ए फाइनल रिकॉर्ड, ठीक है। चौथा, distance is measured from the take off line to the heel या part of the body that touches the ground nearest to the take off line. मान लो कि आपने यहां से जंप लगाया, ठीक है, जंप लगाया, आपने ऐसा कूदा, अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाया, तो आप मान लो कि आपके हाथ पीछे ही रह गए, ठीक है, तो वहां मान लो कि आपके हाथ यहाँ पर रह गए, तो या जो भी बॉडी पार्ट आपके टेक ऑफ लाइन से नजदीक पड़ेगी वहां से आपके मेजरमेंट लिए जाएंगे, ठीक है। इसलिए यहाँ पे कहता है कि आपकी बॉडी में कोऑर्डिनेशन होना जरूरी है। अगर मान लो कि आप कुदक गए, जंप आपने लगा दिया, तो वहां पर आपकी ऐसी पोजीशन में आ जाओ कि आप पीछे नहीं आ रहे हो, ठीक है। तो यहां पर मान लो कि कोई अच्छे से कुछ भी नहीं कर पाया, गिर गया, तो उसकी जब मान लो कि यहाँ पे बॉडी की उनकी सबसे कुछ ऐसी पार्ट है जो आपके टेक ऑफ लाइन से सबसे नजदीक है, तो यहां से इसकी मेजरमेंट ली जाएगी और जो मेजरमेंट होगा यहाँ पर नाप दिया जाएगा, ठीक है। पांचवा है कि measurement is taken in feet and inches. अगर कोई मान लो कि किसी ने जंप लगाया तो जो मेजरमेंट होने वाली है, जो मेजरमेंट का हमारा यूनिट होने वाला है वो होने वाला है फीट में या इंचेज में, ठीक है। ये हो गया आपका standing broad jump. उम्मीद करता हूं कि चीजें समझ में आई होगी, ठीक है। करना क्या है, अगर आपको मान लो कि खुद आप एक स्टूडेंट्स हो, आपके कोई छोटे भाई बहन है, बड़े कोई भी दोस्त होंगे आपके, मान लो कि उनकी आपकी लेग की स्ट्रेंथ को नापना है, आंकना है, तो आप मान लो कि एक 5:12 का आप एक गड्ढा खुदवा लो, आधा फीट का गड्ढा होना चाहिए, उसमें आप लोग बालू डलवा दो ताकि अगर कोई जंप लगाए तो उसके पैर में इंजुरीज नहीं आए, ठीक है। उसके बाद वो जैसे मान लो कि जंप करते हैं, बालू पे जंप करते हैं, अपने आप बॉडी को थोड़ा सा, मान लो कि उन्होंने अपने हाथ को स्विंग किया, एल्बो को थोड़ा सा नीचे किया और जंप करते हैं, तो जो ये जो पीठ है, ठीक है, यहाँ पर उनकी जो बॉडी की पार्ट, ऐसी कोई भी बॉडी पार्ट, मान लो कि वो गिर गए, गिर के सो गए, कुछ भी किए, आपके टेक ऑफ लाइन से जो सबसे आपके बॉडी की पार्ट जो सबसे नजदीक होगी टेक ऑफ लाइन से, वहां से मेजरमेंट लेंगे और वो मेजरमेंट आपका फाइनल मेजरमेंट होने वाला है, ठीक है। ये था आपका standing broad jump. अब हम स्टूडेंट्स, अब हम सेकेंड टेस्ट जो है जिगजैग रन, वो अगले वीडियो में हम बात करने वाले हैं।